हेलो दोस्तों, Tayari Karlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं प्रमुख कवि व लेखक और उनकी रचनाओं का पार्ट-2। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने ऐसे ही एक वीडियो देखी थी जो कि इसका पार्ट-1 था। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप उसे देख सकते हैं। दोस्तों, यह हिंदी साहित्य के इतिहास की बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इस वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आप अक्सर हमें देते हैं। तो दोस्तों, पूरी वीडियो के साथ बने रहें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन प्रेस कर लें और Tayari Karlo के साथ तैयारी करते रहें। दोस्तों, इस वीडियो में हम मिलते-जुलते नामों वाली रचनाओं के बारे में देखेंगे जिनका नाम तो मैच होता है लेकिन लेखक अलग होते हैं। पहली है काली आंधी जो कि उपन्यास है, रचनाकार हैं कमलेश्वर। अगली है पीली आंधी जो कि एक उपन्यास है के लेखक हैं प्रभा खेतान। अगला है द्रौपदी जो कि एक प्रबंध काव्य है के रचनाकार हैं नरेंद्र शर्मा। अगली है द्रौपदी जो कि एक उपन्यास है जिसके रचनाकार हैं प्रतिभा राय। फिर है द्रौपदी जो कि एक नाटक है के रचनाकार हैं सुरेंद्र वर्मा। अगली है अपराजिता जो कि एक काव्य है के रचनाकार हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल। फिर है अपराजिता जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं चतुरसेन शास्त्री। फिर है नीली झील जो कि एक कहानी है के रचनाकार हैं कमलेश्वर। नीली झील जो कि एक एकांकी है के रचनाकार हैं धर्मवीर भारती। अर्धनारीश्वर जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं विष्णु प्रभाकर। अर्धनारीश्वर जो कि एक निबंध है के रचनाकार हैं दिनकर। फिर है अनित्य जो कि एक कहानी है के रचनाकार हैं बदीउज़्ज़मा। फिर है पंच परमेश्वर जो कि एक कहानी है, इसके रचनाकार हैं मुंशी प्रेमचंद। फिर है पंच परमेश्वर जो कि एक कहानी है के रचनाकार हैं रांगेय राघव। फिर है झूठा सच जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं यशपाल। झूठ सच जो कि एक निबंध है के रचनाकार हैं सियाराम शरण गुप्त। एक पति के नोट्स जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं महेंद्र भल्ला। फिर है धूप में जगरूप सुंदर जो कि एक काव्य है के रचनाकार हैं त्रिलोचन। फिर है धूप के हस्ताक्षर जो कि गजल है के रचनाकार हैं ज्ञान प्रकाश विदेह।
पक गई है धूप जो कि एक काव्य है के रचनाकार हैं राम दरश मित्र मिश्र, रामदरश मिश्र। उभरती हुई धूप जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं गोविंद मिश्र। फिर है टहनियों पर धूप जो कि एक कहानी है के रचनाकार हैं मेहरुन निसा परवेज। फिर है धूप की तलवार जो कि एक कविता है के रचनाकार हैं केदारनाथ अग्रवाल। फिर है एक पत्नी के नोट्स जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं ममता कालिया। एक कस्बे के नोट्स जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं नीलेश्वर रघुवंशी, नीलेश रघुवंशी। फिर है त्रिशंकु जो कि कथा संग्रह है के रचनाकार हैं मनु भंडारी। फिर है त्रिशंकु जो कि एक नाटक है के रचनाकार हैं ब्रजमोहन सिंह। त्रिशंकु जो कि एक निबंध है के रचनाकार हैं अज्ञेय जी। अनित्य जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं मृदुला गर्ग। धरती जो कि एक काव्य है के रचनाकार हैं त्रिलोचन। धरती जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं भैरव प्रसाद गुप्त। वसीयत जो कि एक नाटक है के रचनाकार हैं भगवती चरण वर्मा। वसीयत जो कि एक नाटक है के रचनाकार हैं नाग बोर्ड्स। पंचवटी जो कि काव्य है के रचनाकार हैं मैथिली शरण गुप्त। पंचवटी प्रसंग जो कि एक काव्य है के रचनाकार हैं निराला जी। फिर है शाह और मात जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं राजेंद्र यादव। शाह ये मात जो कि एक नाटक है के रचनाकार हैं ब्रजमोहन सिंह। धूप के धान जो कि एक काव्य है के रचनाकार हैं गिरिजा कुमार माथुर। धूप की उंगलियों के निशान जो कि कथा संग्रह है के रचनाकार हैं महीप सिंह। धूप कोठरी के आईने में खड़ी जो कि एक काव्य है के रचनाकार हैं शमशेर बहादुर सिंह। सीढ़ियों पर धूप जो कि काव्य है के रचनाकार हैं रघुवीर सहाय। उपसंहार जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं योगेश गुप्त। उपसंहार जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं काशीनाथ सिंह।
गुलाम बादशाह जो कि एक नाटक है के रचनाकार हैं नंद किशोर आचार्य। गुलाम बादशाह जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं रूप सिंह चंदेल। बादशाह गुलाम बेगम जो कि एक नाटक है के रचनाकार हैं गिरिराज किशोर। गुनाहों का देवता जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं धर्मवीर भारती। देवता के गुनाह जो कि एक उपन्यास है के रचनाकार हैं देवेश ठाकुर। तीसरा हाथी जो कि एक नाटक है के रचनाकार हैं रमेश बख्शी। अंधों का हाथी जो कि एक नाटक है के रचनाकार हैं शरद जोशी। पागल हाथी जो कि एक लघु कथा है के रचनाकार हैं मुंशी प्रेमचंद। हार की जीत जो कि एक कहानी है के रचयिता हैं मुंशी प्रेमचंद। हार की जीत जो कि एक कहानी है के रचनाकार हैं सुदर्शन। काव्य रसायन के रचनाकार हैं देव। काव्य रसायन के रचनाकार देव हैं। काव्य सिद्धांत, काव्य सिद्धांत के रचनाकार हैं सुरती मिश्र। कवि कल्पद्रुम, कवि कल्पद्रुम के रचनाकार हैं द्विजदेव। कवि कल्पद्रुम 1844 ईस्वी में आई थी, उसके रचनाकार हैं रामदास राजकुमार। कवि कल्पद्रुत के रचनाकार हैं श्रीपति। कवि कुल कल्पतरु के रचनाकार हैं चिंतामणि। कवि कुलकंठाभरण के रचनाकार हैं दूल्हा। अंधेरे का दीपक, अंधेरे का दीपक के रचनाकार हैं हरिवंश राय बच्चन। अंधेरे बंद कमरे के रचनाकार हैं मोहन राकेश। अंधेरे में जो कि एक कविता है के रचनाकार हैं माधव मुक्तिबोध। अंधेरे में जो कि एक कहानी है के रचनाकार हैं माधव मुक्तिबोध।
अंधेरे में रोशन होती चीजें, जिसके रचनाकार हैं सुभाष रस्तोगी। शिखर से सागर तक, जो कि एक जीवनी है, के रचनाकार हैं राजकमल राय। शिखर से सागर तक, जो कि एक निबंध है, के रचनाकार हैं शिव प्रसाद सिंह। माधवनल काम कंदला, जो कि 1527 में आई थी, के रचनाकार हैं गणपति। माधवनल काम कंदला, जो कि 1556 में आई थी, के रचनाकार हैं कुशल लाभ। माधवनल काम कंदला, जो कि 1584 में आई थी, के रचनाकार हैं आलम। माधवानल काम कंदला, जो कि 1752 में आई थी, के रचनाकार हैं बोधा। काव्य प्रकाश, काव्य प्रकाश के रचयिता हैं चिंतामणि। काव्य सरोज, काव्य सरोज के रचयिता हैं श्रीपति। काव्य निर्णय, काव्य निर्णय के रचनाकार हैं भिखारी दास। काव्य कलाधर, काव्य कलाधर के रचयिता हैं रघुनाथ। काव्य विलास, काव्य विलास के रचयिता हैं प्रताप शाही। काव्य विनोद, काव्य विनोद के रचनाकार हैं प्रताप शाही। आकाश गंगा, आकाश गंगा के रचनाकार हैं रामकुमार वर्मा जी। हरगंगा, हरगंगा के रचनाकार हैं प्रताप नारायण मिश्र। युग की गंगा, युग की गंगा के रचयिता हैं केदारनाथ। वोल्गा से गंगा, वोल्गा से गंगा के रचनाकार हैं निराला जी। काव्य लोक के रचयिता हैं राम दहिन मिश्र। काव्य विवेक के रचनाकार हैं चिंतामणि। सतसई, बिहारी सतसई के नाम से जानी जाती है, यह है बिहारी जी की बिहारी सतसई। सतसई इसके रचनाकार हैं रसनिधि।
सतसई, सतसई के रचनाकार हैं राम सहाय। रसविलास, रसविलास के रचनाकार हैं चिंतामणि। रसविलास, रसविलास के रचनाकार हैं मंडन। एक और है रसविलास जिसके रचनाकार हैं बेनी। फिर है नखशिख, नखशिख के रचयिता हैं कुलपति मिश्र। नखशिख के रचनाकार हैं सुरती मिश्र। फिर है नखशिख के रचनाकार हैं सेवादास। एक और है नखशिख, नखशिख के रचनाकार हैं चंद्रशेखर। हमीर हठ, हमीर हठ के रचनाकार हैं ग्वाल। एक और है हमीर हठ के रचनाकार हैं चंद्रशेखर। फिर है गंगा लहरी, गंगा लहरी के रचनाकार हैं पद्माकर भट्ट। गंगा मैया, गंगा मैया के रचनाकार हैं भैरव प्रसाद गुप्त। गंगावतरण, गंगावतरण के रचनाकार हैं रत्नाकर। गंगा वाक्यावली, गंगा वाक्यावली के रचयिता हैं विद्यापति। गंगा छवि वर्णन, गंगा छवि वर्णन के रचनाकार हैं हरि औध। दोस्तों आज का सवाल है बुद्धू का कांटा जो कि एक कहानी है के लेखक कौन है? अगर आपको इसका जवाब पता है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाकर आप इसका जवाब कमेंट कर दीजिए। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें Tayari Karlo चैनल को। अगली वीडियो में हम ऐसे ही कुछ और महत्वपूर्ण सवाल लेकर आएंगे। Thank you for watching this video.